हमारे देश में सुप्रिम कोर्ट ने बार बार इनिफॉर्म सिविल कोर्ण को लेकर जयर चर्चा की है क्योंकि देश के एक वहँद बड़ा वर्ग मानता है और उने सच्चाई भी है वो सिविल कोर्ध है वो सिविल कोर्द सचक्षपन तो करने वाला सिविल कोड़ा है जो समिदान निर्माताओं का सपना था उस सपने को पूरा करना हम सब का दाइत्व है और मैं बानता हूं इस गंबीर विशे पर बेट में तर्का हूं और उन्स कानूनों को कि कानून दर्म के अधार पर देश को पाटते हैं जो उतनीच का सारा बें जाते हैं ऐसे कानूनों को आगुली स्वाज को तो स्थान में हो सब्सक्राइब हमारे समीधान को 55 वर्ष हो रहे हैं भारत के समीधान के 55 वर्ष की याक्रा देश को एक बनाना देश को स्रेश्ट बनाने में बहुत बड़ी भूमी का रही है भारत के लोक तंत्र को मजबूती देने में हमारे देश के समीधान की बहुत बड़ी भूमी का रही है हमारे देश के दलीत, पिडीत, सोचित, बन्चीत को सुरक्षा देने का बहुत बड़ा काम हमारे समीधान ने किया है अब जब समिधान के प्रततर वर्स हम बनाने जा रहे हैं तब हम देश वाजियों ने समिधान में निर्देश्ट कर्तवे के भाव पर बल देना बहुत जरूरी है और जब मैं कर्तवे की बात करता हूँ तब मैं सर्म नागरिकों पर बोज़ बनाना नहीं चाहता हूँ कर्तवे केंद्र सरकार के भी है कर्तवे केंद्र सरकार के है मुलाजिम के भी है कर्तवे राज्य सरकारों के भी है राज्य सरकार के है मुलाजिम के है करतव ये हर्थानी स्वरायद संस्ता के है च्छायद हो नगरपाली का हो माघरपाली का हो तैजल हो जिला हो हर किसी के करतव है लेगिन साथ साथ 140 करूर देश वाच्यों की करतव यह अगर हम सब मिल करके अपने करतव्यों का निर्वाह करेंगे तो हम अपने आप औरों के अधिकारों की रक्षा करने के लिए निमित बनेंगे और जब कर्टब्य का पालन होता है तब अधिकारों की रक्षा निहित होती है उसके लिए कोई अलग से प्रयास करने की जरूत नहीं पढ़ जाती है मैं चाहता हूँ कि हमारे इस बाव को लेकर हम चलेंगे हमारा लोकतन तर भी मजबूत होगा हमारा सामर्थ और बढ़ेगा और हम एक नई शक्ति के साथ आगे बढ़ेंगे मेरी प्यारे देश वासियो हमारे देश में सुप्रिम कौट ने बार बार उनिफार्म सिविल कोड को लेकर जे चर्चा की है अने एक बार आदेश दिये है क्योंकि देश के एक बहुत बड़ा वर्ग मानता है और उसमें सच्चाई भी है कि जी सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे है वो सिविल कोड सच मुझ में तो एक प्रकार का कॉम्यूनल सिविल कोड है बेदबाव करने वाला सिविल कोड है ऐसे सिविल कोड से जब सम्विदान के 75 वर्ष मना रहे है और सम्विदान की भावना भी जो हमें कहती है करने के लिए देश की सुप्रिम कोड भी हमें विशेपर देश में चर्चा हो, व्यापत चर्चा हो, हर कोई अपने विचारों को ले करके आए, और उन कानूनों को, जो कानून दर्म के अधार पर देश को बाटते हैं, जो उच नीच का कारण बन जाते हैं, ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता और इसलिए मैं तो कहूंगा, अब समय की मांग है, कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो, हमने कॉमिनल सिविल कोड में पचरता साल बिताए हैं, अब हमें सेकुलर सिविल कोड की तरफ जाना होगा, और तब जाकर के देश में धर्म के अधार पर जो बेदबाव हो रहे ह हैं, सामान नागरी को जो दुरी महसूस होती है, उससे हमें मुक्ति में लेगी, मेरे प्यारे देश वाजियों, जब मैं देश पर एक चिंता हमेचा कहता हूँ, परिवार बात, जाती बात, भारत के लोग तंत्र को बहुत मुक्षान कर रहा है, देश को, राजनीती को, हमें परिवार बात और जाती बात से मुक्ति दलानी होगी, आज हमने, मैं देख रहा हूँ, मेरे सामने जो नौजवान है, उसमें लिखा हुआ है, माय भारत, जिस संगेफिन का नाम है, उसकी चर्टा लिखी है, यहा माय भारत के एनएक मिशन है, एक मिशन ये भी है, कि हम जल्द से जल्ग, देश में, राजनीतिक जीवन में, जन प्रतिजिती के रुपे हैं, एक लाख ऐसे नवजवानों को आगे लारा चाहते है शुरुवात में एक लाख नवजवानों को आगे लाना चाहते है जिनके परिवार में किसी का भी कोई राजनितिक बैक्ग्राउंड नहीं हो जिसके माता पीता भाई बहन चाचा मामा मामी कभी भी राजनिति में नहीं रहे किसी भी पीड़ी में नहीं रहे ऐसे होनहार नवजवानों को Fresh blood एक लाख चाहए वो पंचायत में आएए चाहए नगरपालीका में आए चाहए जिला परिशदों में आए चाहए विधान सबाय में आए लोग सबाय में आए एक लाख नई नवज़वान कोई भी प्रकार का पूर्वकार राजनीति नितियास उनके परिवार का डाओ ऐसे फ्रेश लोग राजनीति में आएं ताकि जाती बात से मुक्ति मिले परिवार बात से मुक्ति मिले लोग तंत्र को समुर्दी मिले और जरूरी नहीं है कि एक दल में जाए उनको जो पसंद हो दल में जाए उस पर दल में जा जूर जूर का समन्द नहीं है ऐसे फ्रेश ब्लड आएंगे तो सोज भी नहीं आएगी सामर्थ भी नहीं आएगा लोग तंत्र सम्रुद्ध होगा और इसलिए हमें इस दिशा में आगे होड़ा है और मैं चाहूंगा कि देश ने बार बार चुनाव इस देश की प्रगेती म है रुकावड बन रहे है पर गति रोत परदा कर रहे है आज कोई भी योजना को चुनाव के साथ जोड़ देना आसान हो गया है वर है JUST कहीं चनाव चल रहा है ले आघ्नी यह एमिटिया में चाहिए हैं तो सबीन One Nation One Election के लिए देश को आगे आना होगा मेलाल किले से मैं देश के राजनितिक दलों से आग्रे करता हूँ देश के समीधान को समझे वाले लोगों से आग्रे करता हूँ कि भारत की प्रगति के लिए भारत के समसाधनों का सर्वातिक उप्योग जन सामाने के लिए हुश के लिए वन नेशन वन इलेक्षन के सपने को साकार करने के लिए हमें आगे आना चाहिए मेरे प्यारे देश वासियो भारत का स्वर्णिम कालखन है 2047 विक्सित भारत यह हमारी प्रतिक्षा कर रहा है बांधाये रुकावटे चुनोतिया उसके प्रास्त करके एक दर्द संकल्प के साथ यह देश चलने के लिए पतिबद्ध है और साथ्यों मैं साब देख रहा हूँ मेरे विशारों में कोई जीज़क नहीं है मेरे सपनों के सामने कोई परदा नहीं है मैं साब साब देख सकता हूँ कि यह देश 140 करोड देशवाच्यों के परिश्रम से हमारे पुरबजियों का खुन हमारी रगों में है अगर वो 40 करोड़ लोग आजादी के सपनों को पूर्ण कर सकते हैं तो 140 करोड देशवाच्यों संबुरुद्ध बारत के सपने को साकार कर सकते हैं